हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए एक Secure Crypto Wallet का रिव्यू करने वाला हूं। और ये वॉलेट में आपको कई सारी करेंसीज मिल जाती है स्टोर करने के लिए, और ये वॉलेट को यूज़ करना भी काफ़ी आसान है और इसे आप इजीली अपने मोबाइल डिवाइस से भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब हम आ गए हैं वेबसाइट के ऊपर। तो गाइस वेबसाइट के रिलेटेड जो भी लिंक्स होंगे वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो अब सबसे पहले मैं आपको थोड़ा बहुत वेबसाइट के बारे में बता देता हूँ। अगर वेबसाइट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Coinbite the best place to receive store digital currency and manage your crypto currency portfolio. तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये एक बेसिकली crypto वॉलेट है जहां पे आपको कई सारी करेंसीज को स्टोर करने के लिए मिल जाती है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है वाई एग्जैक्टली कॉइनबाइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है सिंप्लिसिटी एंड कन्वीनियंस। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो वॉलेट है वो बिल्कुल सिंपल एंड कन्वीनियंट वॉलेट है। अगर आप यहाँ पे न्यू हो crypto करेंसी में तो भी आप इसको इजीली यूज कर सकते हो। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है मोबाइल डिवाइस सपोर्ट। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ये वॉलेट को आप इजीली अपने मोबाइल से भी यूज कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे लिखा है कंटिन्यूअस एनहांसमेंट। तो गाइस बेसिकली ये लोग कंटिन्यूअसली वर्क करते हैं वॉलेट को इम्प्रूव करने के लिए और यहाँ पे डे बाय डे ये लोग नई नई crypto करेंसीज को ऐड भी करते रहते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे लिखा है integrate Coinbite wallets with your applications. तो गाइस अगर आपका यहाँ पे खुद का कोई एप्लीकेशन है तो आप इजीली उनके वॉलेट को इंटीग्रेट कर सकते हो आपके प्लेटफॉर्म के साथ में with the help of their API. और जो एपीआई है वो काफी सिंपल और अंडरस्टैंडेबल है। अगर आप यहाँ पे रीड डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे उनकी जो एपीआई डॉक्यूमेंटेशन होगी वो आपको यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएगी। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो जो उनके फीचर्स है कॉइनबिट एपीआई के, उसके बारे में यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। और यहाँ पे नीचे कौन सी कौन सी सपोर्टेड crypto करेंसी है वो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि है bitcoin, bitcoin cash, bitcoin gold, Litecoin, Ripple और टीआरएक्स। और आने वाले टाइम में ये लोग और भी डेवलपमेंट करने वाले हैं जिससे यहाँ पे और यहाँ पे एडिशनल crypto करेंसी वो ऐड कर सकते। तो यहाँ पे आपको इसका पूरा डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा, तो इसको आप पूरा रीड कर सकते हैं। तो अब मैं इसको यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। उसके बाद में गाइज अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो यहाँ पे लिखा है why is it worth using API. तो यहाँ पे उनकी एपीआई को यूज करने का फायदा क्या है। तो गाइज बेसिकली वो जो उनकी एपीआई है वो फास्ट है, इकोनॉमिकल है और हंड्रेड परसेंट सिक्योर है। तो ये जो है वो उनके कुछ फीचर्स है। इसके बाद में अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे आपको उनकी कम्युनिटी मिल जाती है फेसबुक और ट्विटर के ऊपर। तो इसको भी आप चाहो तो ज्वाइन कर लीजिए, तो जो भी उनके लेटेस्ट अपडेट होंगे वो आपको मिलते रहेंगे। और अगर आपका यहाँ पे कुछ भी डाउट हो तो आप डायरेक्टली इनसे मिल करके टेक्निकल सपोर्ट आपको मिल जाएगा। तो अब मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ और अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको रजिस्टर कैसे करना है। आप देख सकते हैं रजिस्टर करने के लिए सिंपली आपको क्रिएट न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको आपकी बेसिक डिटेल जैसे कि आपको आपका first name, last name, email ID और पासवर्ड डाल देना है। और यहाँ पे आपको टर्म्स को एग्री करके I am not a robot के ऊपर क्लिक करके क्रिएट अकाउंट कर देना है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर दिया है, तो अब मैं यहाँ पे साइन इन कर देता हूँ। तो अब हमने यहाँ पे लॉगिन कर दिया है। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करेंगे कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको नजर आएगा। अगर डैशबोर्ड की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी नीचे आपने क्रिएट वॉलेट किए होंगे वो आपको यहाँ पे नजर आएंगे और उसके सामने यहाँ पे जो भी आपका अवेलेबल बैलेंस होगा वो आपको यहाँ पे नजर आएगा और यहाँ पे स्टेटस में आपको एक्टिव लिख के आ जाएगा। तो अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको वॉलेट को क्रिएट कैसे करना है और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको वॉलेट को यूज कैसे करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वॉलेट को क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको क्रिएट वॉलेट के ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद भी यहाँ पे आपको crypto करेंसी को सिलेक्ट कर लेना है जिसका भी आप वॉलेट क्रिएट करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे bitcoin का वॉलेट क्रिएट करना चाहता हूँ तो मैं bitcoin को सिलेक्ट कर लेता हूँ और बाद में यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद में आप यहाँ पे जो भी नाम देना चाहो वो दे सकते हो। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे bitcoin ही नाम रखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे bitcoin लिख देता हूँ और बाद में यहाँ पे मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। और बाद में यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दे दिए जाते हैं पासवर्ड सिलेक्ट करने के लिए। अगर आप चाहो तो यहाँ पे जो आप अकाउंट पासवर्ड यूज कर रहे हो वही पासवर्ड यहाँ पे रख सकते हो और अगर आप उसके लिए अलग से पासवर्ड बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे यूनिक पासवर्ड भी बना सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे अकाउंट पासवर्ड से ही कंटिन्यू करता हूँ और यहाँ पे मैं मेरा पासवर्ड डाल देता हूँ और उसके बाद में यहाँ पे आपको क्रिएट वॉलेट के ऊपर क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा वॉलेट एक्टिव हो चुका है। अब आपको सिंपली यहाँ पे आपके ईमेल आईडी में एक कंफर्मेशन कोड आया होगा, तो आपको क्या करना है वो वाले कोड को यहाँ पे एंटर कर देना है। तो यहाँ पे मैं सिंपली अपने कोड को एंटर कर देता हूँ। तो अब मैंने यहाँ पे जो मेरे ईमेल आईडी में 8 डिजिट का कोड आया है उसको मैंने यहाँ पे डाल दिया है और अब सिंपली यहाँ पे मैं कंफर्मेशन दे देता हूँ और उसके बाद में यहाँ पे आपको एक्टिवेट के ऊपर क्लिक कर देना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे लिख के आ चुका है वॉलेट सक्सेसफुली एक्टिवेटेड। तो अब मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ और अब वापस मैं यहाँ पे डैशबोर्ड के ऊपर चला जाता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो bitcoin का अभी वॉलेट क्रिएट किया था वो अब यहाँ पे नीचे आ चुका है। यानी कि गाइज यहाँ पे जो भी आपने वॉलेट क्रिएट किए होंगे वो आपको यहाँ पे नीचे नजर आएंगे। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको वॉलेट को यूज कैसे करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो भी वॉलेट को यूज करना है उसके ऊपर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे bitcoin को सेंड रिसीव करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे bitcoin के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे bitcoin का वॉलेट ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है सेंड और रिसीव करने का। तो अगर आपको यहाँ पे bitcoin को सेंड करना है तो आप सिंपली अगर सेंड के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है रिसिपेंट एड्रेस डालने का। तो आप सिंपली यहाँ पे एड्रेस डाल दीजिए और यहाँ पे अमाउंट में bitcoin का जो भी आपको अमाउंट सेंड करना है उसको डाल के सिंपली सेंड कर सकते हैं। और वैसे ही अगर आप यहाँ पे bitcoin को रिसीव करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे अगर रिसीव के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आपको आपके bitcoin का वॉलेट एड्रेस दे दिया जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये वाले वॉलेट एड्रेस को कॉपी करके सामने वाले को दे देना है और उसके बाद में आप डायरेक्टली रिसीव कर सकते हो bitcoin को आपके वॉलेट में। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। और यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन चेक करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तो जो भी ट्रांजैक्शन हुए होंगे वो भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। तो अब मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है एक्टिविटी का। तो अगर आप उसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे जो भी आपकी लेटेस्ट एक्टिविटी होगी वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी विथ आईपी एड्रेस। तो अब मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइस ये जो coinbite crypto wallet है वो काफ़ी इजी है यूज़ करने के लिए और काफ़ी सिक्योर है। और यहाँ पे आने वाले दिनों में काफ़ी एडिशनल crypto करेंसीज भी ऐड होने वाली है, तो इसका आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं।